Shri Ram Lala के प्राण प्रतिष्ठा समारोह की Ayodhya में जोर शोर से तैयारी चल रही है। Ayodhya नगरी सजकर तैयार हो चुकी है, जिसको लेकर Madhya Pradesh समेत पूरे देश में खासा उत्साह है। इसी के चलते भोपाल में भी श्री राम मंदिर महोत्सव को लेकर खास तैयारियां की गई हैं, जहां भोपाल के Yuva Sadan के सामने श्री राम मंदिर की आकर्षक प्रतिकृति selfie point बनाया गया है, जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। इस selfie point का शुभारंभ Madhya Pradesh के विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर ने किया, जहां उन्होंने कहा कि देश के लोगों के जीवन का यह ऐतिहासिक वर्ष है। सौभाग्य है Ayodhya के rammandir में Ram Lala विराजमान हो रहे हैं। नई पीढ़ी इसकी साक्षी बनेगी। ये अनेक वर्षों के संघर्ष के बाद देश को देखने को मिल रहा है। 22 जनवरी का दिन ऐतिहासिक दिन होगा।
देश के जीवन में और हम लोगों के जीवन में 2024 का साल ऐतिहासिक वर्ष के रूप में दर्ज हो रहा है। 22 जनवरी को Ayodhya जी में प्रभु राम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। ये क्षण लोगों को देखने को मिले, इसके लिए हिंदुस्तान और दुनिया के अनेक लोग वर्षों से बाट जो रहे थे। इस क्षण को पाने के लिए हमारे तमाम सारे पूर्वजों ने, साधु संतों ने, कार सेवकों ने अपना बलिदान किया और उसके परिणाम स्वरूप ये अवसर हम सब लोगों को मिला है।
गौरतलब है कि श्री राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को लेकर पूरा देश उत्साहित है। यही कारण है कि भोपाल के हुजूर विधानसभा सीट से विधायक रामेश्वर शर्मा ने राम भक्तों की आस्था को ध्यान में रखकर श्री राम मंदिर की कृति बनाई है। लोगों को भी श्री राम मंदिर का ये मॉडल खूब पसंद आ रहा है, जहां लोग बड़ी संख्या में पहुंचकर प्रभु श्री राम के मंदिर के साथ सेल्फी ले रहे हैं। lokmat के लिए भोपाल से आकाश सेन की रिपोर्ट।